का दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल technical bakbak में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि vita app में टेक्स्ट फीचर को कैसे यूज करते हैं, कैसे आप अपने वीडियोस में टेक्स्ट लगा सकते हैं, उसे एडिट कर सकते हैं, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। अगर आप में से किसी को नहीं पता है कि vita app क्या है तो इस टॉपिक पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं दे दूँगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कैसे vita app को यूज़ किया जाता है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि vita app पूरी तरह से free video editing app है और उसमें सारे फीचर पूरी तरह से फ्री हैं। तो अभी हम यहाँ पे vita app को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं vita app ओपन हो गया और एक कोई फाइल भी हम ओपन कर लेते हैं और उसमें मैं आपको टेक्स्ट के बारे में बता देता हूँ। तो चलिए हम एक कोई भी एक फ़ाइल ओपन कर लेते हैं। ये फ़ाइल हमने यहाँ पे ओपन कर लिया। अब ये हम मैंने कुछ एक वीडियो बनाया था, तो मान लीजिए एक वीडियो है, हम यहाँ पे एक फ़ाइल ऐड कर लेते हैं। कोई भी एक फ़ाइल मैं ऐड कर लूँगा जिससे वीडियो ज़्यादा लंबा भी ना हो और आपको आसानी हो। जैसे है एक छोटा सा वीडियो है सोलह सेकंड का, इसे मैं ऐड कर लेता हूँ। बस ये ऐड हो जाएगा। उसके बाद से मैं आपको बताऊँगा कि कैसे टेक्स्ट के फीचर को ऐड करते हैं, यानी टेक्स्ट आप अपने वीडियोस में लगा सकते हैं। ना सिर्फ सिंपल टेक्स्ट लगा सकते हैं, उसको बहुत ही अट्रैक्टिव तरीके से अपने नीड के अकॉर्डिंग उसे आप चेंज कर सकते हैं। अब देखिए ये वीडियो मैंने यहाँ लगा दिया, ये वीडियो टोटल हो गया इकतीस सेकेंड का, थर्टी वन सेकेंड का। ये मेरा इंट्रो है, ये हमारा मेन ऑब्जेक्ट है। अब मान लीजिए मुझे यहाँ पे टेक्स्ट लगाना है, कुछ लिखना है। For example please subscribe my channel, ऐसा लिखा जाता है ना, या like share, like and share. तो मुझे यहाँ नीचे देखिए टी का ऑप्शन बना है टेक्स्ट, इस पर क्लिक करना है और जो भी आप लिखना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, इतना लिख दिया मैंने। अब देखिए ये बॉक्स में ऊपर आ गया। अब नीचे आपको चार ऑप्शन दिखेंगे, keyboard, font style and animation. तो कीबोर्ड का यूज़ तो आप कर रहे हैं, यानी जो लिख रहे हैं आप, ठीक है। अब आते हैं फॉन्ट में, यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट आपको दिखेंगे। देखिए आप जो भी क्लिक करेंगे वो ऊपर वहाँ पे ऑटोमेटिक चेंज होगा, तो प्रीव्यू आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। बहुत सारे फॉन्ट हैं, जो भी आप चाहें यूज कर सकते हैं। उसके बाद से नीचे आप देखेंगे यहाँ कलर है, तो जो कलर आप देना चाहें अपने टेक्स्ट को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। कलर में यहाँ पे आपको बॉर्डर मिल जाएगा, देखिए यहाँ पे शैडो मिल जाएगा, यानी पीछे की जो परछाई है।
लेबल मिल जाएगा, यहाँ पे अलाइनमेंट मिल जाएगा, यानी सेंटर में रखना चाहते हैं, लेफ़्ट राइट सेंटर, जैसे आप चाहें आप अकॉर्डिंग टू कर सकते हैं। यहाँ पे स्पेस मिल जाएगा, यानी लेटर्स के बीच में अगर स्पेस देना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जैसे देखिए मैंने स्पेस को इंक्रीज कर दिया तो ऐसे हो गया। अगर लाइंस के बीच में आप देना, अगर आपने दो लाइन तीन लाइन का टेक्स्ट लिखा है तो आप इसको इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। क्लियर? कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से। अब हम आते हैं स्टाइल पे। स्टाइल में बहुत सारे स्टाइल्स आपको दिख जाएंगे। जैसे कि मैंने यहाँ स्माइल स्मॉल को सेलेक्ट किया तो ऐसे दिखेगा। अगर मैंने यहाँ पे येलो को सेलेक्ट किया तो आपका जो टेक्स्ट है ऐसे दिखेगा। ये देखिए बहुत सारे ऑप्शन हैं। मैंने यहाँ पे ब्लॉक सेलेक्ट किया तो ऐसे दिखेगा, यहाँ पे स्पेंड डे किया तो ऐसे दिखेगा, जो भी आपको पसंद हो। यहाँ देखिए डाउनलोड का सिंबल बना है, बस एक बार डाउनलोड होगा, फिर आप नेक्स्ट टाइम कभी भी कैसे भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए इसको आप इंक्रीज डिक्रीज तो बड़ी आसानी से कर सकते हैं, जहाँ पे चाहें वहाँ पे इसको आप सेट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वीडियो के मिडिल में, बॉटम पे, एंड पे, जहाँ चाहें वहाँ पे। यहाँ तक कोई डाउट? मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होगा। आगे आते हैं, यहाँ पे आपको एनिमेशन दिख जाएगा। अब आपका जो टेक्स्ट है वो किस तरह से एनिमेट हो, यानी किस तरह से अपेयर हो। यहाँ देखिए प्रीव्यू चल रहा है, fade, zoom in, zoom out, spin, slide, slide left, slide right, slide down, slide up, wipe, wipe left. तो यहाँ देखिए वाइप डाउन, वाइप अप, जो आप सेलेक्ट करना चाहें यू कैन डू. एंड उसके बाद से आपको यहाँ पे टिक पे क्लिक कर देना है। अब आप देखिए इस वीडियो को मैं प्ले कर देता हूँ। देखिए देखिए जो हमने सेट किया वो हो गया। बस दोस्तों, तो बहुत ही आसानी से आप टेक्स्ट को ना सिर्फ लगा सकते हैं लेकिन बल्कि बहुत तरीके से आप उसको अट्रैक्टिव भी बना सकते हैं। यही मुझे आपको इस वीडियो में बताना था। यहाँ पे स्टाइल है, जो कि स्टाइल आपने वहाँ से किया था, कभी भी आप चेंज कर सकते हैं। जब तक आपने वीडियो को एक्सपोर्ट नहीं किया है तब तक आप बड़ी आसानी से इसको अपने टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग जहाँ पे भी चाहें वहाँ पे उसे लगा सकते हैं। ये वीडियो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर आपको कुछ और जानना है, किसी और टॉपिक के बारे में जानना है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, यानी पूछिएगा, तो मैं अगला वीडियो उस टॉपिक पर बना दूंगा। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना भाइयों और बहनों, क्योंकि daily मैं ऐसे ही टिप एंड ट्रिक्स बताता रहता हूँ। मिलूँगा अगले वीडियो में कुछ और ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।